पिंक सिटी की काली हकीकर राजस्थान पुलिस ने किया भंडा भोड कहां मिला जुए और सेक्स कार्टा फर्स्ट इंडिया के साथ कैमरे पर लाइफ रेट नमस्कार हमारी इस खास पेशकश में आप सभी कस्वागत है मैं हूँ सुश्मा राजस्थान की राजधानी जैपर पधारो मारी देश की संस्क्रेटी भारी तादाद में जहां पर पहुँचते हैं विदेशी महमाद लेकिन इसी गुलाबी नगरी की रातु के अगर हम बात करें तो हर रोज पेंक सिटी किशान पर ग्रहन लगता है और इसका सबूत दिखा कल हुई पुलिस की तीन लाइव रेड में और इस स्पेशल शो में आप देखेंगे कामरे पर वही लाइव रेड तो चलिए आपको दिखाते हैं कि कहां हुआ एक सबसे बड़ा खुलासा ये रेड क्या कहती है पिंक सिटी की काली हकीकर राजस्तान पुलिस ने किया भंडा भो कहां मिला जुए और सेक्स काड़ डां फर्स्ट इंडिया के साथ केमरे पर लाइव रेड तो फर्स इंडिया की टीम इस रेड में पुलिस टीम के साथ रहे हमने वो तस्वीरे अपने क्यामरे में रेकॉर्ड ती जो आपको आज से पहले देखने को नहीं मिली होंगी आईए आपको दिखाते हैं जैपुर शहर की अंधेरी रातों की काली हकीकत जैपुर के पॉश इलाकों में रात का मंजर रईस जादे सजाते हैं कसीनों की महफिल विदेशी लड़कियां करती हैं जस्वी का सौदा खुले आम होती है शराब शबाब की पाटियां विदेशी युवतियां भी वैश्या वृत्ती में तिखी शामर सोमवार रात पुलिस को मिली खुफिया सूचना रात भर चली पुलिस की चापे मारी जुए के अड़ों और होटलों में हुई तलाशी फर्स्ट इंडिया लाइव रेड में पुलिस के साथ कैमरे पर नशे जुए जिस्म फरोशी का सामान DCP East राहुल जैन के निगरानी में कारवाई जैपुर में आखिर ये हो क्या रहा है राजस्तान की राज़ता नी जैपुर शहर की रातों में आखिरकार क्या होता है क्या होता यांकी होटल्स के अंदर क्या होता है यहां पर आने वाले लोगों के साथ उसकाइत लकिन अकली नहीं बलकी सब्सक्राइब की पुलिस की तीम भी मुजूद रएगी हम लेके चलेंगे आपको जैपुर शेहर के इस्ट इलाके में जहाँ पर होटलों की अधिकता है या फिर यू कहें कि वहाँ पर सो से अधिक ऐसी होटले हैं जिनके कोई नामो निशान नहीं है लेकिन फिर भी उनके हर एक कमरे फुल रहते हैं यही जानने के लिए आज हम पुरी रात गूमेंगे और आपको दिखाएंगे कि इन होटलों के सच्चाई क्या है तो चलिए मेरे साथी सोहन मीना के साथ देखते हैं जैपुर शेहर के इन होटलों का राज जैपुर पुलिस पिंक सिटी को क्राइम से मुक्त करने की कोशिश कर रही है हत्यारों पर लगाम हो या नशे के सामान की बिक्री पर रोग लगानी हो जैपुर पुलिस का क्लीन स्वीप अभियान चारी है इसी के तहब पुलिस को ख़बर मिली कि राजधानी में तीन ठिकानों पर अवैद कारोबार हो रहा है DCP East, राहूल जैन और उनकी पूरी टीम मिशन पर निकल पड़ी रात के तक्रीबन दो बजे हैं चारो ओर सन्नाटा पसरा है लेकिन First India की टीम को शहर की रातों की सच्चाई जानने पुलिस के साथ चलना पड़ा सबसे पहले बजाचनगर इलाके के एक रिस्ट हाउस पर टीम तबिश लेती है तो यहाँ सामने आता है चुआखर यहाँ सिर्फ जैपुर के लोग ही नहीं आते बलकि हर्याना समेत अन्य और राज्यों के बदमाश भी अपनी राते रंगीन करने पहुँचते हैं यहाँ माचूद लड़कियों में कई ऐसी भी हैं जो भारत के नहीं हैं यह अपने जिस्म का सौदा करने को तयार होकर यहाँ पहुँचती हैं फर्स्ट इंडिया की टीम यहां कारवाई खत्म कर फुलिस की टीम के पीछे पीछे दूसरे ठिकाने पर पहुँची जहां अनयतिक कारे होनी की सूचना मेली थी बजाज नगर इलाके के ही एक होटल में जिस्म फरोशी के लिए दूसरे जिले नहीं, दूसरे राज्य नहीं बलकि दूसरे देश से युवतियां आई होई थी यहां एक नहीं दो नहीं बलकि 12 विदेश युवितियां इस होटल में जिस्म फरोशी के लिए लाए गई थी इस होटल में सच अभियान अभी पूरा भी नहीं हुआ था कि DCP East राहुल जैन के एक मुख्विर में उन्हें सूच ना दी कि जवाहर सर्कल में एरपोर्ट के पास एक होटल में भी वैश्या विर्ति के लिए युवतियां आई हुई है मुख्विर की बात पर DCP East राहुल जैन को एक बार तो यकीन नहीं हुआ लेकिन पुलिस टीम जब वहाँ पहुँची तो सब कुछ आखों के सामने था इस होटल में भी बड़ी संख्या में कई राज्यों की युवतियां लाई गई थी इन युवतियों के साथ युवक भी मिले ये तो केवल इस्ट जिले के दो थाना इलाकों का हाल था लेकिन शहर के छोटे होटलों में ही नहीं बलकि नामी गिरामी होटलों में भी शहर की संस्कृति को दाखदार किये जाने वाला अवैद थंदा हर रात होता है उमीद है पुलिस हर रात इसी तरह दबिश देकर शहर को क्राइम फ्री रास्धाने बना सकेगी एक के बाद एक टीन लाइव रेट क्या खुलासा हुआ कितनी बड़ी ये रेट थी आपको आगे भी दिखाएंगे लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद तो हम आपको दिखा रहे हैं गुलाबी नगरी की काली स्याह हकीकत आपको दिखाते हैं कि कैसे जैपूर में सुमवार और मंगलवार की दर्म्यानी रात जैपूर इस्ट पुलस ने एक के बाद एक तीन राइव रेट की हमारे कैमरे ने इस रेट को रेकॉर्ड किया देखें कि में आपको देखें प्राइव राते करीब तीन बच चुके हैं और डीचिप इस्ट राओल जयान गस्ट पर हैं लेकिन बतान साहेंगे आपको कि की बड़ी मात्र के अंदर कुरुम सर्मय ग्रफ्तर की गई है क्योंकि क्या है यह बटाइन से ऐगी खुद्राउल जव यहां पर मौजू दें हम दिखाना चाहिए को कि बड़ी चैरा यहां चुपा रही है बड़ी मात्रा में शराब की बोत्री यहां पर मिली है अम दिखाना चाहेंगे आपको शराब पार्टी यहां पर की गई थी और उसके बाद भी यह रेड यहां पर डाली गई है डिसी पीस्ट राहूल जैन खुद रातों गश्ट पर है और कुछ हर्याना से भी लोग आये हुए हैं कुछ नेपाली महिलाएं हैं यहां पर और जैपूर से जैसे मान सरोवर से मुहाना से अजमेर रोड से यहां पर आये हुए हैं तो एक तरीके के यहां पर जुए का अड़ा बना रखा था और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यह यहां पर एक टेबल इस रूम पर है दूसरी टेबल एक और रूम पर है यहां पर यहां पर यह कैसीनो टाइप से पूरा इटमास्फियर बना रखा है देर रात में यहां पर खेल खेला जाता है कुछ कैश मिला है और दसियों लाक रुपएयों में हिसाब मिला है तो जैसा कि अभी हम लोग देख रहे थे कि जैपूर में कई बार फाइरिंग की घटनाएं हुई है मेंली हम इन घटनाओं का पीछा कर रहे थे तो इन घटनाओं का पीछा करते करते ये सूचना मिली कि कुछ बुकी चल रहे हैं यहां पर और जुआ खेला जा रहा है तो जो फाइरिंग की घटना है अपने आप में इंडिपेंडनेंट ना होकर उनके पीछे ये जड़ है यहाँ पे ये रुपए पैसों का लेन देन बकाया रह जाता है उधार में चलता है जिसके चलते हुए फिर विवाद पैदा होते हैं और विवाद पैदा होने के बाद एक दूसरे के उपर ये लोग फाइरिंग भी कर देते हैं जैसा कि हम देख रहे हैं कि कुछ प्रॉपर्टी वेवसाई हरियाना के भी आई हुए हैं संदिक्द हैं उनके भी थानों से पूश्टाश की जाएगी तो अब इस तरीके से हमने जैपूर को बिल्कुल फायर फ्री बनाने का एक जो प्रण ले रखा है उसके चलते आज हमने ये जुए की कारवाई की है स्थे पूरुषे हैं उनके अलावा ये दो नेपाली महिलάे हैं इनसे पूशे कर यहां पर आई हैं किस मारूपत यहां पर आई हूं और क्या काम कर रही है तो अबृइस्टीगेशन इस दिश्युक पे चलेगी फ्या राउल जेन साथ लिसी पीष्ट बतना चाहेंगे यह वो हतिया मिलाइन के पास में जो कहा जा रहा है कि चलान लाइक था या नहीं लेकिन बतना चाहेंगे कि राउल जेन के साथ साथ खुद पुष्ट पंदर सिंग एसी भी टांपोर्ट नेगर और जो लेडी सिंगम कैलाती है गुंजन सोनी वो यह मौजूद है और दिखाना चाहेंगे आपको कि यह वो युवक है यह वो जवान हैं जो हर्यान से यहां पर आयों हैं यह महिलाएं हैं यहां पर बैटके जुगा केल रहते हैं और बड़ी मातर के अंदर इनके पास लाकुर उपर रामद हो हैं सासत बनता हैंगे कि हतियार के साथ साथ शराब क्वाल्टी यहां पर कर रहे थे और कहा जा सकता है कि कुछ बड़ा गटना यहां पर होने की उमीदी लेकिन करीबन दो बत के तीस मिनट पर यानि के धाई बजे पुलिस नहीं यहां पर रेड करी और इन सभी को गिरफतार कर लि है और जो कुछ सामने आएगा वो जल्द ही दर्शे को सामने रखा जाएगा लेकिन एक बात जरूर है कि जैपूर शहर के अंदर जब ऐसी गटना ही होती है तो पुलिस हमेशे अपना काम पूरी इमानता से करती है उम्मीद करते हैं कि आने वाले समय के अंदर भी पुलिस इसी प्रकार से जो बदमाश हैं उनके उपर लगाम जरूर लगाएगी दूसरे कारवाई हुई है मालने इलाके के इस इस इस्तान पर इस होटल में आप देखते हैं विदेशी यूतिया यहां पर आई हुई है रात के करीबन सवा तीन बजे हैं और करी यह देखिए सभी विदेशी यूतिया यहां पर मुझूद है लेकिन सूतना मली डिसीपी इस टाउल जेन को और इसके बाद में इन यूतियों को यहां पर धर्द बोचा गया कहा जा रहा है कि यह जो यूतिया है वो अन्यतिक कारे के लिए यहां पर लाई गई थी हाला की हम बताना चाहेंगे आपको कि एक बातरूम है जिसको पुलिस ने ताला तोड़ा है इसका और उसके बाद में दर बताए जा रहा है कि दो से तीन उसके अंदर है यह रहे सकते हैं जिस्पकार से यहां पर यूतियां बैठी हुई है यह अन्यतिक कारे के लिए राजधानी जयपुर में आई हुई है गुलाबी नगरी जो कि हमेशा ही परेटर को इस्चान रही है आनवान और श्चान पधारु मारा रास्तान के जो मुआवरा है उसको सास्ता करती है यूतियां लेकिन शायद इस होटल के अंदर कुछ अन्यतिक कारे होता है जब पुलिस नहीं यहां पर रेट करी तो माना जा रहा है कि बड़ी मात्रा के अंदर यहां पर जो विदेश यूतियां हैं यहां मिली लेकिन कहीं कहीं सबी यूतियां नशे में हैं और खुद डिजीपी इस्ट राहूल जैन यहां पर मोके और पहुंचिए और पूरा माजरा समझ लेंगे आपसे देखिए माजरा इसमें यह है कि जो हम लोगों ने पिछली जगा पे रेट की थी वहां से अपने को कोई एक हिसाब किताब के कार्ड्स मिले थे तो उसमें इन होटल्स का जिकर किया गया था और इसमें एक तरीके से लिखा हुआ है कि कमरा नमबर फलाने में इतनी युवतियां हैं कमरा नमबर धिमकाने में इतनी युवतियां हैं तो उसकी सूचना पर हमने चेक किया यहां पर तो यहाँ पर Central Asian Countries की, मुंबई की, डेली की और चेंडिगर की लड़किया मिली हैं। अब इनका आई-कार्ड वगरा चेक किया जाएगा इसमें। और में भी पॉसिबल यह है कि जैसे Central Asian Countries से किसी तरीके का अनैतिक टूरिजम यहाँ पर डेवलप हो रहा हो। तो उसको अपन लोग चेक कर रहे हैं। मालवी नगर थाने से मनोर जी और सांगानेर से मुझे डिसी पी सर ने इस पिशली बुलाया था, साथ में सारा जापता था। दिवी सुचना को बहुती सीक्रेट रखते हुए और कारवाई एकदम से दवेश दी गी दोनों जगे पर जो पिशली कारवाई अभीम करके आए हैं। इसके बाद जस्टिया पर उसमें यह महिला आपको दिख रही हैं, इनमें दो तीन आउट ओफ इंडिया की भी हैं, उनसे भी बुश्टास की जाएगी, बाकी सभी चीज़ें आप बजाजने कर वाले बता हैं। प्राइमा फेसिया तो यही लग रहा है, बाकी और सारी चीज़ें जब तक इन से पूछ नहीं लेते, इन्वेस्टिकेट नहीं कर लेते, कुछ भी कहना ठीक नहीं होगा। पूरी रात के बाद और करेबन पोने चार बच चुके हैं, और हम पोंच चुके हैं होटल पियू इन, इलाका जब पूर इस्ट जहां पर पुलिस की रेड हुई है, माना जा रहा है कि यहां पर बड़ी मात्रा के अंदर जो इस्तरियां हैं, जो बाहर की विदेशी यूति हैं, वो यहां पर लाई गयती है, और एक ही इस्तमाल होता है, उनका अन्यतिक कारे के लिए यहां पर लाई गई है, हम दिखाना चाहेंगे आपको, यह वो पुलिस की रेड है, जहां पर इन इस्तरियों को पकड़ा गया है, देखिए, यह वो पुरुष महिलाएं यहां प लिखाएंगे किस परकार से यहां पर इन इस्तری चाहिए लेकर आए हो औरriteी ओगया है, हर कमरे के अंदर गुरुष है, हर कमरे के अंदर इस्तरिय है, लेकिन हम आपको फिर करना चाहेंगे कि फिर्स इंजिए का इरादा यह नहीं कि आफंब है फिश इन नीका जो इरादा वह यह है कि यह देखिए जो पुरूश निया पर पुरूश आई वे हैं हम इनसे बात करेंगे सर कहां से आई वे हैं आप कि यह दिखाना जाएंगे आपको जिस प्रकार से यहां पर रेड हुई और उसके बाद में यह जो महिला यहां पर पतली गई है और पुलिस का सर्च अभी भी जारी है कि यहां पर लोग आए हैं उनकी आइडिंटिफाइए की जाए है कि फुद डिसी पी इस्ट राहुल जैन और फुद इसी प्रूश पंदर सिंग यहां मोके पर मौज़ूद है एक बार फिर बात करेंगे हम आपके सर तीस से स्थान पर एड मारी गई है क्या कुछ पूरा म हो रहा है जो हमने पिछले होटल में देखा था जैसे कि यह संदिक दवस्ता में युवक और युवतियां हैं यहां पर और इनके यहां पर होने के जो आलामात हैं पूरी तरीके से संदिक्द हैं और किस तरीके से यह लोग यहां पर आए हुए हैं गुजरात से यहां पर आई हुए लोग बता रहे हैं और जो भी आलामात हैं वो अनैतिक कारियों के प्रती पूरी तरीके से इंडिकेट कर रहे हैं बाकी अभी इन्वेस्टिकेशन की जाएगी कि यह जैसे लड़के यहां पर आई हुए यह कहां के आई हुए और जो यह लड़की आई हैं यह किस से यहां पर आई हुए जो हम पूरा मामला देख रहे हैं यह तरीके का गैंग ऑपरेशन भी कह सकते हैं आप जैसा कि मैंने पहली बार बताया कि जुआ ऑपरेट हो रहा है उसमें पूरी संभावना होती है बुक कीपिंग की जाती है वहां पर और हिसाब मिला है वहां पर और एक दूसरे के साथ यह मारा मारी का भी सीन था वहां पर और उसके बाद उसी होटल से जब हमने लिंक किये तो वहां पर विदेशी युवतियां डेली चंडीगाड और दूसरी स्टेट से आई हुई युवतियां थी वहां पर और वहीं से हमने जो फर्दर यहां पर रेजिटेंशल के हिसाब से इन्होंने कनवर्ट कर लिये हैं और यहां पर यह अनैतिक गतिविदियां चला रहे हैं तो अब देखने की बात यह है कि जो इन लोगों के कह सकते हैं कि एक तरह से लाने वाले डलाल टाइप के लोग है वो लोग कौन हैं उनके किस-किस अलग तरीके के धंदों में लिपता हैं वो लोग तो अब इस तरफ इन्वेस्टिगेशन ले जाए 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 जापूर शहर में रात को बारा बज दिसे लेकर सुबब पांदवे तक कारवाई हुई जापूर इस दिले के अंदर इस पूरी कारवाई को अंजाम दिया गया डॉक्टर राहूल जैन के द्वारा जापूर शहर के इस जिले के अंदर तीन इस्तानों पर ताबर तोड कारवाई की सबसे पहली कारवाई हुई जुए कारवाई जहां पर बड़ी मात्रा के अंदर हर्याना और पंजाब दिल्ली मुंबई से युवक यहां पर आई वे हैं और जुवा खेलते हुए पकड़ किया गया और तीसरी कारवाई सुबह साढ़े चार बज़े इस होटल प्यू इनके अंदर हुई आप देशते हैं बड़ी मात्रा के अंदर यहां पर यूत्मियों ग्रफतार किया गया है जो कि अनतिक कारे के लिए जयपूर शहर के अंदर बुलाए गई थी हमारा कहना साफ है हम केल अफ़ाई नहीं पहलाते बलकि फर्ष इंडिया की टीम को जब पता लगा कि जयपूर शहर के अंदर इस प्रकार के अनतिक कारे को अंजाम दिया जा रहा है तो कहीं न कहीं पुलिस के साथ मिलकर एक दविस्माली की जो रन्निती है वो बनाए गई उसके बाद के अंदर इस तीन इस्तानों पर लगातार दविस्माली गई और लगातार अनतिक कारे को रहा होता रहा उम्मित करते हैं जयपूर पुलिस की जो जोजना है वो आगे भी इस प्रकार जारी रहीगी मेरे सेहोगी सोवन मिर्ना के साथ सतनारानी शर्मा फ़स्ट